नमस्कार सातियों मैं शरद ब्राम्मी अकेडमिय में आप सभी का अस्वागत करता हूँ आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे अभी हाल ही मैं 23 जून को मध्यप्रदेश लोग से वायोग 2024 की परिक्षा हुई है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी का पेपर बहुत बढ़िया गया होगा देखिए हमें पता है कि पोस्ट कम है और कहीं न कहीं अगर हम बात करें तो सभी का प्रिलिम्स कॉलिफाई नहीं होना कुछी लोग अंदर होंगे जितनी सीट से उसका बीजगुना लोग मैंस लिखेंगे तो अगर आपका बेबर बहुत जाद अच्छा नहीं भी गया है हुआ को निराश होने के वशर्कता नहीं है ना मैंसे नगर पढ़ा था कि माईने यह नहीं करता कि आपने क्या किया या कितना किया माइने यह करता है कि आप कितना कर सकते थे अगर आप कितना कर सकते थे अगर आपने उतना किया है तो फिर आपका परिणाम कुछ भी हो आपको जो है वो गलानी या पस्तावे की भावना नहीं आएगे तो आंगे बढ़ते रहें लगतार प्र और देखें तो पेपर एक अगर हम बात करें तो अगर कुछ प्रस्नों को हटा दें तो बिलुकुल बेसिक पेपर आया था मतलब अगर बेसिक चीज़ें आपकी बढ़िया है तो आप पेपर को बहुत अच्छे तरीके से कर सकते ठीक चलिए बढ़ते हैं आपका आज हम जो ह आपका यूनिट जो पेपर फूर है उसका पार्ट है अब यूनिट फूर में आपका जो पहली यूनिट है वो है आपकी thinkers की दर्शनिक की है तो आप हमारे साथ चलिंगे अभी जो है मैं आपको दर्शनिक पढ़ाऊंगा तो दर्शनिक कुछ हम समझते हो है चलिए पूरे करेंगे unit 1 इसमें अगर हम बात करें तो भारतिय शडदर्शन दार्शनिक विचारक और समाथ सुधारक यहां पर दियेगा है इस लेबस में आपके साथ क्या क्या है तो पहली चीज तो ध्यान रखिएगा सबसे पहली चीज जो है वो क्या हो जाएगा भारतिय शडदर्शन ह अगर बात करें तो भए इसके बाद हमको जो है कुछ दरशनिक जो पहले मैं चैने हुए और उसकी कि यह लिए जिसके आंतरगत गवह फ्यार्शनीक आते हैं कौन-कौन से शुकरात आता है, प्लेटोँ आता है, और आपका अरस्तू आता है, तो भह कुछ हमारे क्या है, भारती जुं है, वह दारशनिक हो गए इसके साथ कुछ समाज सुधारक भी जिनके बारे में हमको क्या करना है पढ़ना है तो ध्यान रखिएगा कि अगर हम बात करें तो हमको दो देखने हैं दो प्रकार का दर्शन देखना है एक भारती दर्शन देखना है और दूसरा देखना हम को पास्चार को देखना है ऑगा और मेरी घृत बड़ा है जो आपका पूरा भारती दर्शन है वो हम आपका देखेंगे टिक चलिए अगर हम बात करें तो यह आप एक बार स्लीबस देख लीजिएगा कौन-कौन से थिंकर्स जो है वो आपके स्लीबस में है दोस्तों दर्शन एक जो है यह आत्मिस्थ एक सब्जेक्ट है मतलब समझे इसको आपको समझना पड़ेगा इसमें कुछ वस्तुनिस्थ नहीं है जैसे मैथ में वो वस्तुनिस्था होती है है ना कि वह टू प्लस टू जीगल टू फोर जीएस में कई जगह पर वस्तुनिस्थ आंसर होते हैं जैसे मत्रदेश की राजजानी भोपाल लेकिन दर्शन कुछ भी चीज़ क्या है वे आपका वस्तुनिस्थ नहीं होता दर्शन डिपेंड करता है आपका समझने में अगर आप दर्शन को याद करने की जगह फिलॉसफी को याद करने की जगह आप अगर उसके बेसिक्स को समझेंगे आप उसके कॉंसेप्ट को समझेंगे और सबसे पहले हम बात करते हैं कि भई दर्शन क्या है क्योंकि हमको दर्शन ही चालू करना है दर्शन ही हमको पढ़ना है और जब दर्शन सास्त्र हम पढ़ेंगे तो हमको तो पहले ही पता होना चाहिए कि दर्शन एक्शुली मैं है क्या तभी तो हम दर्शन को आपके कबाइसों के आधार पर पड़ेंगे तो कई जगशन आपके जो है वह प्रिपलों के साथ होगा आपके विचार वीस ठोग होगा तो आप कोशिशlang कीजी कि आपके जो भी मूल्य हैं आपके जो भी विश्वास हैं ठीक जो भी आपके विचार हैं आप उसको जो है वो इसमें मिक्स मत कीजेगा इसको थोड़ा सा अलग रखे ताकि आपको दर्शन जो है वो निस्पक शोकर समझमा है क्या होता है जब हम अपने पूरवाग्रहों के बाद जब हम दर्शन को पढ़ते हैं तो हमको पहुत सरी चीज़ें समझ में नहीं आती है तो इसकी केवल एक शर्त है कि आपको अपने सारे पूरवाग्रहों को सारे अपने मुल्यों को सारे विश्वासों को जो है वो दर्श ग्यान की प्राप्टी का अगर हम जानने का प्रयास करते हैं नॉलिज को जानने का प्रयास करते हैं होते हैं तो वही क्या कहलाता आपका दर्शन तो भाइन रगना यहां तो सब्दों का द्यान दिजिएगा जैसे अगर हम बात करें यहां पर पहला शब्द किया लिखा तत्य और प्रमाण के अधार पर अगर हम बात करें तो आपका फैक्ट और अधार पर अगर हम बात करें तो अपने विचारों का या किसी भी जानकारी का निस्पक्ष और तार्किक विशलेशन ध्यान रखिएगा आपका अनबाइजड एंड लोजिकल अनलाइसिस जो है वो करके क्या करना हमको सत्य की खोज करना कि भई सत्य क्या है वो क्या कहलाता है आपका दर्शन कहलाता है ठीक तो ध्यान रखना कि भई आपका जो है वो हम क्या करके कि अपने सारे जो है वो निस्पक्षो जाएं ठीक को खुजने का प्यास करते हैं तो वहां से जन्म होता है किसका आपका दर्शन का होता है देखिए हम सभी विचार करते हैं भाई मान के चलिए कोई भी वस्तू है उसके लिए आपके मन में कोई ना कोई विचार तो होगा जैसे कोई भी विशय है कोई भी वस्तू है कोई भी मगई लिए अब सूशते हैं उसको अपने आधार पर सूशते हैं उसको आप स्वार्त मुलब ओकर सूशते हैं या उसको वस्तुनिस्थ तो बैर कई वैक्ति होते हैं जो बस अब यह हमको देखना है किसका दर्शन अच्छा है और किसका दर्शन जो है वो आपका जो है वो नकरात्मक है किसका सकरात्मक दर्शन है किसका दर्शन जो है वो आपका नकरात्मक है कई जगा कई आपको ऐसे दर्शनिक मिलेंगे जो सुख को महतो देते हैं हैं आप पड़े जो पूर में तो देते हैं सब कुछ शुख है पुछ ऐसे हैं संसार दुख्मय माना तो तो चीज़ दृशन क्या है चारवात के विशार चारवाग के बारे में सोचा और उसको खुषते- क्या है भू. इस को एक कोइंड पहुंचा जिसको क्या कह दिया हमने चारवात का दृशन के दिया तो दर्शन कुछ नहीं पर दिज़न का जानना जानना दाता हूं तत्य और प्रमाण के आधार पर जैसे अगर आपके अंदर एक विश्वास आपने बना लिया कि हाँ इश्वर है यह दर्शन नहीं है दर्शन कहा है जब आप इस विश्वास को साइड में रखें और फिर खुझे कि क्या इश्वर है उसके बारे में प्रश्न करे उसके बारे में फिर क्या करें भई जाने फिर जो आपको उत्तर मिले उसमें संधे करें उसके बारे में आप जानने का प्रयास करें कि हाँ अगर इश्वर है की नहीं है आपको जो भी जवाब मिलता है कि हाँ भई है तो भई कैसा है किस से बना है एक है या अनेक है अनेक एक है तो अनेक कहां से आए अनेक है तो फिर हम प्रमात्मा को एक क्यों कहते हैं तो यह क्या कर रहे हैं अप प्रश्न कर रहे हैं तो यही एक प्रक्रिया जो है जब आप तत्यों को साथ में रखते हुए करें प्रमाडों को साथ में रखते हुए करें और निस्पक्ष होकर ठीक ध्यान रखिएगा कैसे भई निस्पक्ष होकर और तार्किक लॉजिकल ठीक यहां पर यह बहुत बड़ा शब्द है क्योंकि पूरा दर्शन तर्कों पर टिका हुआ आप सुनते होंगे आप ओशो को सुनते हैं आप बड़े बड़े जो है वो फिलोस्फर को सुनते हैं वो क्या करते हैं तर्क की बाते करते हैं योगी पूरा दर्शन किस परटिका हुआ होता है तर्क परटिका हुआ होता है तो ध्यान रखेंगा तार्की क्विश्लेशन करकर सक्ष्च तक पहुंचना है वो क्या किलाएगा आपका दर्शन अब दर्शन कैसे स्कूर और समझेगा कि भाई जो मानव है जो मनुश्य कैसा वेक्ति है मनुष्य एक चिनतन शील प्राणी है या मनुष्य एक विवेक शील वेक्ति है तिक फेले इसको समझे फिर बताता हूं मैं आपको इसको आरश प्रेस में बढ़ता हूं मनुष्य क्या है मनुष्य एक चिनटल शील या मनुष्य एक विवेक शील प्राणी है एक आपका rational being है या thinking being है जो जिसके अंदर सोचने की च समता है और यही है जो मनुष्य को मनुष्य बनाती है क्योंकि आप देखेंगे तो भई जो पशू है वह भी खाना खाते है जैसे मनुष्य खाता है कि यह आपका चिन और विवेक अइसे गुन है जो किसी मनुष्य को मनुष्य बनाते हैं या मनुष्य प्रति यानवर ईससे क्या करते हैं जैसे कुछ मनुषी क्या करता स्य शुक्रति क्यी तो मनुषी क्या करता है कि जिसका हर विशय tę कैपि क्या होता है कि अपना Bills차 Drescial होता यह से बहुत से हैं कि पैसे की बना कुछ भी नहीं है किसी कााइन Strength & Sum बाइ शांति या सुक्कोर स्मय मानता होगा कोई सहें मानता होगा है कि कोई और कोई मत होता है की आपका वह नाइट कलचर का वकोई हो सकता है ख़ेर बन गए आपने मत है इसके बाद अगर हम बात करें तो आपका विश्वास सब के अलग अलग विश्वास है कोई इश्वर को मानता है कोई इश्वर को नहीं मानता है तो जब मनुष्य जो है वो अपने इन विशय के प्रतिजु दस्टिकून है जो इनका मत है जो इनकी विश्वास है जब इनका जो है वो तर्क के आधार पर विश्लेशन करता है तब जन्म होता है किसका भई आपके दर्शन का जन्म होता है तब तरक के आधार पर अगर आप मन मेरे विश्वास बना कर वैठे हैं कि पाहई इश्वर तो होता ही है तो आप कितने भी प्रश्ण चीनह लगा लें कितने भी प्र smartphone को बाले को या आपको कितन tratar भी समझा दे आप उस चीज़ों को नहीं मानेंगे कि हाँ इश्वर नहीं होता क्यों क्यों कि आप उस विश्वास को अपने पहले अंदर धारण किये हुए हैं कि हाँ इश्वर होता तो वो पूर्वागर है या वो पहले से आपकी जो चिंतन है या जो विचार है वो पहले से आपके अंदर जम कर बैठा हुआ है और इसलिए कहा जाता है कि भई जब भी आपको कुछ नया शीखना है या जब भी आपको दर्शन पढ़ना होता है तो आपको बौधिक रूप से विनम्र होना होता है बौधिक रूप से विनम्र मतलब क्या कि अगर कोई नई जानकारी आपको मिल रही है और वो जानकारी अगर आपके विश्वासों के विपरीथ है तो भी आप क्या करें भई उस जानकारी को स्विकार करने का उस जानकारी को तर्क के आधार पर विशलिशित करकर अगर वो जानकारी आपको लगती है कि नहीं भई ये जानकारी सही है मेरे पुराने विश्वास के भले ही विप्रीथ है लेकिन ये जानकारी कहीं ना कहीं तार्किक आधारों पर जो है वो सही है तो उस जानकारी को आप स्विकार कर सकें ये होती है बौधिक लूप से विनमरता ठीक तो ये चीज ध्यान रखना कि दर्शन क्या है दर्शन के बारे में एक चीज और ध्यान रखना अगर हम बात करें तो भारत में या भारती दर्शन में अगर हम देखें तो जो दर्शन है उसका एक आयाम है मोख् मतलब कहीं न कहीं से भारती दर्शन क्या है आपका अध्यात्मिक है लेकिन जब आप कहां जाएंगे वेस्टन में जाएंगे तो वेस्टन में उनका दर्शन क्या होता है वैज्ञानिक होता है तो हमारे यहां का दर्शन कैसा अध्यात्मिक हमारे किस पर विचार किया गया है मुक्ष पर हमारे किस पर विचार किया गया इश्वर पर हमारे किस पर विचार किया गया है संसार पर विचार किया गया है और वहीं अगर आप western जो है philosopher को देखेंगे तो बात करते हैं ज्ञान की गुणों की सद्गुणों की सम्त्रत्यों की तो ये क्या है आपका एक वैध्यानिक दस्टी कोड़ है वहाँ पर बहुत जादा आध्यात्मिक पुट देखने को नहीं मिलेगा जबकि भारत की दर्शन में आपको क्या देखने को मिलेगा भई आध्यात्मिक पुट देखने को मिलेगा तो मैं आशा करता हूं कि दर्शन क क्या होता है वह आपको समझ में आ गया होगा एक छोटी सी लाइन में आपको वापिस क्लियर कर देता हूं कि आपकी जो भी विचार है या आपकी जो भी जानकारी है जब आप तरकों के आधार पर जब आप तार्किक विश्डिशनों के आधार पर जब आप तत्यों के आधा पर अपनी उस जानकारी पर प्राश्चे न लगाते हुए सत्य तक पहुंचने का प्रयास करते हैं तब किसका जनम होता है दर्शन का दर्व मोट है और इन्ही तरपों के आधार पर निश्पक्ष रूव से जो ग्ञान प्राप्त होता है उसको क्या कहते है भैंबué आपका द दर्शन देखने को मिलेंगे जिसमें एक है आपका कैसा भова या प्लत्र जो इनलों में को है अगर हम दर्शन की बाद करते हैं वेस्टन के इसाब से पाश्चिमी के इसाब से बाद करते हैं तो में ध्यान रखना दर्शन मतलब philosophy जो है वो दो शब्ढों से मिलकर बनी है philosophy और Sophia philosophy का मतलब होता है प्रेम और Sophia का मतलब होता है तो ध्यान रखना सोफिया का मतलब क्या होता है और ध्यान रखिएगा फिलो का मतलब क्या होता है प्रेम मतलब कि आपका ग्यान की प्रती जो प्रेम है पास्चात दर्शन के साफ से बात करना ग्यान के प्रती प्रेम या अनुराग या ग्यान को ही जानने की इक्षा क्या क्य और यह ग्यान कैसा होना चाहिए यह ग्यान आपका करें सब पर लागू हो सकते हैं उसकी हम नैंने हो गया है कि हमने हिंसा और सबके अलग अलग मत फोर सकते हैं तो यह क्या हो गया यह वस्तोनिस्थ नहीं हो गया यह कैसा हुआ भी आपका आत्मिनिस्थ हुआ मतलब इसका उत्तर व्यक्ति के हिसाब से होगा इसका कोई एक fix उत्तर नहीं है लेकिन अगर आप गड़ित में जाएंगे और आप पूछेंगे कि भई 10 प्लस 10 कितना होता है तो भई वहाँ पर क्या होगा आप किरीज़ी पूछें जिसको भी गड़ित आती हूँ क्या बुलेगा भई 20 क्योंकि वहाँ पर एक वस्तूनिस्था है वहाँ पर एक fixability है जैसे आप देखते हैं आपने जो अभी पेपर दिया उसमें किस प्रकार की प्रशन आते हैं उसमें आते हैं वस्तूनिस्थ प्रशन मतलब आपने आपने जो है वे question दिया हुआ है उसमें क्या दिये हुए है चार विकल्प दिये हु कि लिए आपका जो है वो समान रहेगा तिक सभी के लिए अलग लिए नहीं होगा कि वह किसी के लिए वह अंसर ए हो गया किसी के लिए जैसे धरन के तौर पर कि आया मद्रप्रदेश की राजधानी क्या है वह चार आप्षन आपको दे दिये वह पाल जबलपुर गौालियर हाँ लेकिन अगर किसी से पूछा जाए कि आपकी राय में जो है वो मद्रप्रदेश की राजधानी क्या होनी चाहिए थी तो अब यहाँ पर मुद्धा कैसा हो गया यहाँ पर मुद्धा आपका जो है वो रैशनल हो गया यहाँ पर मुद्धा जो है वो आपका कैसा हो गय आपनिस्ट हो गया अब यहां पर लोग अपने हिसाब से अपने जिस्टिफिकेशन के हसाब से आपको बताएंगे कि यह राज़ानी होंने चीए कोई हो सकता है जवालपूर अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग नहीं होना चाहिए दूसरा कि ये सार्व भौमिक होना चाहिए सार्व भौमिक मतलब अगर हम बात करें तो बस्तुनिस्था हो गई या इसको आप कह सकते हैं कि एक निश्चितता उसके अंदर होनी चाहिए कि भई वो आपका क्या हो एक निश्चित हो दूसरा क्या कि भई ये जो आपका ग्यान है ये कैसा मतलब कि आपका उनिवर्सल बस्तुलिस्ट मतलब क्या हो गया कि सभी के लिए है यह कि परिष्टिति occurs नहीं होता कहा कि वही एक आतंगवादी हो लोगों को मार रहा है तो बताओ यह अच्छी बात है कि बूरी बात है और सब को बंधक बना लिया है और वहां पर केवल एक ही वेक्ति ऐसा है जो बचा हुआ है उसके हाथ में जो है कोई शस्त्र या मान लेजिये बंदूख है अब वह दो चीजे कर सकता है या तो उसको मार दे या तो अपनी पूरी फैमिली के प्राण जाने दे तो वहां पर आप अग तो ध्यान रखना इन्होंने क्या कहा कि ज्यान कैसा हो वस्तुनिष्थ हो मतलब उसमें एक निश्चित्ता हो दूसरा क्या हो आपका सार्भौमिक हो मतलब वह सभी के लिए हो इस चीज़ को ध्यान रखना तो भई पास्षाद दर्शन जो है वह किसकी बात करता है ज्यान क प्रति जानने से हुआ तो ध्यान रखिएगा अगर हम बात करें किसकी भाई भारती दर्शन की बात करें तो भारती दस्टी कौन से ध्यान रखना अगर हम भारती दस्टी कौन से बात करते हैं तो यहां पर जो है वह मैंने आपको बता है थोड़ा सा क्या मिलेगा भई देखने को मिलेगा आपको यहां देखने को मिलेगा कि भई सरवोच सत्ता कौन है सबसे उपर वह एक है अनेक है परमात्मा की बात होती है इश्वर की बात होती है ब्रह्मा की बात होती है मोक्ष की बात होती है यह सारी चीजें क्या है भई यह आपको देखने को मिलेगा क्य भारतिय दर्शन में जिसमें आत्मा है की नहीं आत्मा का इश्वर से क्या संबंध है ठीक ब्रह्मा है की नहीं परमात्मा है की नहीं उसका इस संसार से क्या संबंध है और कैसे आप जो है वो मोक्ष की और जा सकते हैं ये किसमें देखा जाता है भई ये देखा जाता है आप आपका जो है वो भारतिय दर्शन तो ये चीज ध्यान रखना कि अगर हम बात करें पास्चात दर्शन और भारतिय दर्शन जो है उन दोनों में क्या है आपका जो है वो अंतर है भारतिय दर्शन आध्यात्मिक पुटली हुए है आध्यात्मिक मुलिये हुए है यहां पर पर चाद दर्शन है यहां पर किसकी बात की जाती है ज्ञान की बात की जाती है तो आशा करता हूं कि इन दोनों दर्शनों में क्या आपका डिफरेंस है यह दोनों दर्शन क्या है यह आपको समझ में आगया होगा चलिए बढ़ते हैं आपका आंगे अब जब हम दर्शन पढ़ते हैं तो यह शब्द आपके सामने बार-बार आएंगे ठीक क्या है इसको समझते हैं जब भी हम दर्शन पढ़ते हैं तो उन दर्शन पर तीन चीजों पर चर्चाएं की जाते हैं टृप उस दर्शन पर अगर हमँ बात करें तो तीन डाइमेंस्ष्स पर बात करते हैं टीन आयाम पर बात करते हैं एक क्या होता है भई एक ध्यान रखिएगा एक होता है आपका तत्व मिमानसा कौनसी मिमानसा भई तत्व मिमानसा होती है और तत्व मिमानसा मतलब क्या हो गया भई आपका ज्यान मिमानसा होता है और तीसरा अगर हम बात करें तो भई तीसरा क्या होता है ध्यान रखिएगा तीसरा जो होगा वो क्या होगा भई ध्यान रखिएगा वो होगा नीती मिमानसा या अगर हम बात करें तो भई आपका एथिक्स होगा जिसको हम आचार मिमानसा भी कहते हैं तो जब भी हम दर्शन की बात करते हैं तो ध्यान रखना दर्शन में तीन शाखाएं होती हैं तत्व मिमानसा ज्यान मिमानसा और नीती मिमानसा ये शब्द आप जब दर्शन पढ़ेंगे तो आपको बार बार सुनने में आएगा बार बार पढ़ने में आएगा इन तीनों दर्शन की अलग अलग शाक आएます इन्न तीनों में अलग ? जो हैँ विचार खिए जाते हैं अलग और विश्यों पर विचार के जाते हैं अज़िए कार समझ ना यह अगर हम बात करें तो भई आचारशंकर के तत्व विमानसा संबंदी विचार लिखी है तो अब आपको पता होना चाहिए है क्या तो चलिए समझते हैं अगर हम बात करें कि तत्व विमानसा या मेटाफिजिक्स जो है यह आपकी दर्शन की वो शाका है जहां पर मैनली तीन तत्व की बात की जाते हैं ध्यान रखना जहां पर मूलतत्व वो आपके मैन चीज तीन है वो तीन मूलतत्व कौन से है भई एक मूलतत्व है आपकी आत्मा आत्मा है की नहीं है है तो भई मेल है फिमेल है यह सब इस पर या आत्मा का इश्वर से क्या संबंध है आत्मा का जगत से क्या संबंध है आत्मा का मोक्स या दूसरा संबंध है आपका इश्वर से इश्वर है की नहीं है तो भई एक ही इश्वर है या बहुत सारे इश्वर है इश्वर महिला है या इश्वर पूरे सबसे पहले इश्वर कहां से आया इश्वर जड़ है या मतलब किसी वस्तू के रूप में है या चेतन है मतलब आत् तो इश्वर कैसा है? उसका क्या संबंध है इस संसार के साथ? क्या इश्वर नहीं हम सब को बनाया है? क्या इश्वर नहीं जगत को बनाया है? क्या इस जगत को इश्वर ही संचालित करता है? जब ये सब प्रश्णों की बात की जाए तो वहाँ पर क्या होगा भई ध्यान र गया गौड हो गया और वर्ड हो गया जब इन तीन की हम बात करते हैं आत्मा की बात करते हैं इश्वर की बात करते हैं जगत की बात करते हैं कि आपका जो है वो जगत कैसे बना जगत कैसे उत्पन हुआ क्या जगती समाप्त हो सकता है जैसे इनसान समाप्त होता है तो क्या ऐ आपको देखना पड़ेगा या तत्विमानसा में अगर हम बात करें इन चीजों को जो है वो देखा जाता है और यहां पर देखिए दो ही तत्व विचार किया जाता है जैसे आत्मा हो गया इश्वर हो गया जगत हो गया तो यह क्या हो सकता है या तो जड़ होगा वोई भी आपका जैसे बानके चलिए यह पैन है, मारकर है, यह बोड है, ठीक यह सब क्या है भई आपका, matter है, यह सब क्या है अगर हम बात करें तो जड़ है, इसको हम देख सकते हैं, इसको सिद्ध करने के अवश्क्ता नहीं है, लेकिन दूसरा क्या होता है भई आपका, चेतना हो ज खताना है, जड़ के रूप, हमारे अंदर विचार करते हैं, जब हम अगर बात करें तो आपके समभन, जब और पर बात की जाती है, आत्मा पर बात की जाती है, आत्मास के सम्भन से सम्भने प्रश्ण होते हैं जगत से संबंदित की जगत कितना अच्छा है कितना नहीं दूसरा दर्शन का एक शाका है जिसको कहा जाता है जिसको क्या कहा जाता है अगर हम बात करें तो ग्यान मिमान सा कहा जाता है अब ग्यान मिमान सा क्या है एपस्टिमलोजी क्या है तो ध्यान रखना यहां पर बात की जाती है भई ज्यान की ज्यान क्या है वास्तिता में एक्ष्वल नॉलिज क्या है सही क्या है ज्यान क्या है इसकी बात की जाती है सही ज्यान प्राप्त कैसे कर सकते हैं इसकी बात की जाती है है ना मतलब सही ज्यान हमको कैसे प्राप्त होगा कुछ कहींगे जैसे मान के चलिए कि आपने जो है कोई वस्तु खाई या माली जाप करें शादी पार्टी में आपने खाना खाया अब एक ज्यान आपको इंद्री से प्राप्त हो रहा है कि आपने खाय, मानके चलिए कि आप जो है वह कहींखाने पर घखाने पर रहां पर तीन-चार प्रकार के विक्ति एक विक्ति जो है वो बिलुकुल भी तीखा नहीं खाता एक व्यक्ति सामानिती का खाता है और एक व्यक्ति बहुत ज़़ाद मसाल दर खाना खाता है अब उन्होंने क्या किया आपने जो है वो खाना सरू किया तीनों व्यक्ति ने खाया ये भी क्या है एक ग्यान का स्त्रोथ हो गया हमको सुनुरही वह भी क्या हो गया वह इस ठोथ हो गया हमने कही crisis को इशपर किया अब अधर्ण क क्यों teach लोग ही जो अलग अलग की खाते कंविखाथा एक समाय खाता और बहुत दता आपने उनको भोजन सर्व किया और आपने उसमें बिलुकुल समान्य मिर्ची में लाई भी थी अब आप जब भोजन की बात करेंगे तो देखो इंद्रियों का ग्यान अलग-अलग हो गया कैसा जो बिलुकुल मिर्ची नहीं खाता उसके लिए समान मिर्ची भी जादा है वो कहाएगा भी खाना बहुत ठीका है जो व्यक्ति समान ने खाना खाता है उसके लिए खाना अच्छा रहेगा तो बोले का ने भी बढ़िया खाना है सब कुछ बढ़िया बैलेंस है और जो जादा मसाइदार खाना खाता हो कहेगा ने खाना क्या है ठीका है अब एक ही खाना तीन लोगों के लिए क्या हो गया अब यह आपका अलग-अलग हो गया यह किसका ग्यान था इंडियों का ग्यान था तो क्या यह जो इंड्रियों से ग्यान प्राप्त होता है क्या यह सही ह या बुद्धी से जो हम ग्यान प्राप्ट करते हैं वो सही है तो वास्प्रिक्ता में ग्यान का सही स्रूट क्या है मैं सोर्स क्या है इसकी बात की जाती है यहाँ पर कि भई ग्यान क्या है और भई जो ग्यान है वो हम कहां से प्राप्ट कर सकते हैं ठीक है चलिए इसके बाद अगला क्या हो जाएगा कि भाई इस ज्ञान का स्वरूप कैसा होता है क्या ज्ञान सभी के लिए एक जैसा होता है क्या ज्ञान सभी के लिए अलग-अलग होता है क्या ज्ञान परिस्तिती के इसाब से चेंज हो जाता है या ज्यान जो है वो आपका सारभोमिक होता है ज्यान क्या आत्मनिष्ट होता है आत्मनिष्ट मतलब की व्यक्ति के नुसार या ज्यान जो है वो आपका भई अगर हम बात करें तो सभी वस्तुनिष्ट मतलब एक फिक्स होता है तो बहुत सारे सवाल यहाँ पर इसकी प्रकत के लिए आपके सीमा तक जा सकते हैं यह वी क्यान के बारे बारे में तर्चा की DR क्षेख प्रामbons वरना टिलॉट है उधारन के तौर कि आ दॉधाथारन के थो कि आपको जो है कि छटे होते हैं तो भी उनको बहुते नहीं मश्ती氣 सब्सक्रीन बच्चे को अपने चीज बताते हुए बताते हुए अपने बड़ा ग्रव लिया अब वह जब बाहर निकला तो उसने इसकी प्राम जो आपका प्रमाण है इसका जो आपका थर्टिकेशन है इसको एक बार देगा कि सही में ऐसा होता है उसने पाया नहीं ऐसा कुछ भी नहीं ज्यान प्रमाणिक होना चाहिए ये सारी चीजें जो हम चर्चा करते हैं ये किसवर करते हैं तो ध्यान रखिएगा ये चर्चा करते हैं आपके प्रिस्टिमलाजी में करते हैं या ज्यान मिमानसा में करते हैं तो ध्यान रखिएगा जब भी ज्यान की बात आएगी जैसे जब आप सुकरात वς पड़ेंगे तो ज्द्जान ही सदगुन है सदगुन ही ज्द्धून अप पास्षात दर्शं में देखेंगे अधिकतर जो है वो ज्द्धून की ब्रू की बाद की गई है शायर के विवीक की बाद कि जो है तो ये जो आपके ग्यान के गूण होते हैं वहां पर उसकी चर्चा की गई है और भाई शाती-सात में ज्ञान रखना नीती विमन सा क्या होती इतिक्स क्या होती है तोनाम सही आपको क्लियर जो आप पढ़ रहे हैं मतलब व्याहर पर जहां पर बात की जाए जहां पर behavior की बात की जाए जहां पर नीतियों की बात की जाए क्या सही है क्या गलत है कैसा व्योहार करना चाहिए कैसा व्योहार नहीं करना चाहिए तो जब आप जो है वो अच्छे गुणों की बात करें जो आपके व्योहार में प्रिक्ट होने वाले जब आप मुल्यों की बात करें ठीक करते हैं आपका नीती मिमाशा के अंतरगत जब हम भुल्यों की बात करते हैं है कि ठीर हम यह पाते हैं कि उन bijसे कौन सा मूल अच्छा है तेक तीनों में कुधान के समझाता हूं यह जब इसवर की बात हो रही है आत्मा की बात ह Smри यह जगत की बात हो रही है तो क्या हो जाएगा भई तत्मिमान सा हो जाएगा जब ग्यान की बात हो रही है कि भई नौलिज के बारे में बात हो रही है तो वह क्या हो जाएगा भई आपका जो है वह ग्यान मिमान सा इसके लावा जब आपकी मुल्यों की बात होती है जैसे भई दो गुण है म एक मूल्य स्ञtså कि तर्क के अधार पर जू है जानने का प्रयास किआ गया इनमें से कौन सा ओक्र ça इमानदरी का गुण अच्छा है तो हमने क्या कर लिया उसको अपने विवहार में उसको अपने behavior में क्या कर लिया जू है हमाहेत् कर लिया उस पूह हमने अगसेप्ट्र लिया हमने देखा कि बैई जो है वो आपका हिंसा या लासं क्या ज़ाधा अच्छा है दोनों अपने अपने गुड़ हैं तो हमने हिंसा और हिंसा करना गलत नहीं होता जैसे मैंने आपको भारन दिया आछा कि भई मान के चली एक перек कि भई आपके घर में चोर या मानी डगेत आ गए है और आपके पास एक बंदूग आपको हाथ में लगई है और आपके पास एक ही विकलफ है कि या आप उस डगज्ञट को मार दें केवल एक ही विकल्प है और आपने कभी आप हिंसा पर बहुत विश्वास करते हैं आपने कभी भी हिंसा नहीं करी और आपने क्या किया कि आपको पता है कि अगर आप उसको नहीं मारेंगे तो सब को मार देंगे तो अब वहां पर अगर आप हिंसा करेंगे तो यह यहां पर हिंसा को गलत नहीं माना गया तो ध्यान रखिएगा यहां पर हम क्या करते हैं भई मुल्यों की बात करते हैं यहां पर जो हैं किसकी बात करते हैं भई मिमानसा की बात करते हैं तो इस बात को जो है आप समझेगा ठीक शलें तो यह आपकी जो है वो क्या हो जाएंग पहले जो Western आपका philosophy है या जो आपका पास्चात दर्शन देखिए आपके इस लेबस में शुरुआत तो सद्रशन से ना शुरुआत में लिखा हुआ है उसके बाद फिर आपके फिलोसफर है वेस्टन वाले फिर आपके इंडियन फिलोसफर हैं तो हम सद्रशन इंडियन फिल प्रिट और उस्तु को पहले जानते हुए उसके बाद फिर हम क्या करेंगे आपका आएंगे जो है वो भारतिय दर्शनों पर आएंगे भारतिय दर्शनों को पर आएंगे तो आज के लिए इतना ही बिलते हैं आप शेकली वीडियो में